फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? Welcome to Unacademy Let's Crack UPSC CSE Hindi. मैं chanchal kumar sharma आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे भारत की संविधान और राजव्यवस्था की इस सीरीज में, जिसमें अभी तक हमारे पांच सेशन हो चुके हैं और आज ये हमारा छठवां सेशन है। फिलहाल हम लोग संविधान की विशेषताओं पर चर्चा कर रहे थे। लास्ट सेशन में मैंने आपको बताया था भारत के संविधान की प्रमुख विशेषताओं के बारे में, उसी को आज कंटिन्यू करेंगे। वो हमारा चैप्टर ऑलमोस्ट पूरा हो गया था, बस थोड़ा सा आपको संविधान के बारे में, उसके प्रमुख भागों के बारे में और अनुसूचियों के बारे में और संविधान के विभिन्न जो स्रोत हैं, किस देश से क्या-क्या प्रावधान लिए गए हैं, ये पूछा जाता है, तो इस पर और थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे। और उसके बाद हम लोग चलेंगे प्रस्तावना की तरफ। प्रिएम्बल भारत के संविधान का एक बहुत ही महत्वपूर्ण भाग, जिससे क्वेश्चन प्रीलिम्स में, मेंस में सब दूर ही आते हैं, तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे। सभी को एक बार फिर से नमस्कार। फर्स्ट ऑफ ऑल पहले तो आप मुझे बताओ कि आप लोग मुझे ठीक से सुन पा रहे हो? सभी को आवाज आ रही है मेरी ठीक से? Am I audible? कल संडे था तो हमारा ऑफ था, मंडे टू सैटरडे ये क्लास डेली 12 बजे आप इसी चैनल पर इसी समय पर आप देख सकते हैं। Let's Crack UPSC CSE Hindi के अनअकैडमी के चैनल पर, यूट्यूब चैनल पर। अभी सिर्फ अब इस सेशन, इस सीरीज में पांच सेशन हुए, आज ये सिक्स्थ छठा सेशन है हम लोग कर रहे हैं जो, ठीक है। चलिए, बहुत बढ़िया, आप सभी को धन्यवाद बताने के लिए एंड वेलकम बैक। आ जाओ सभी लोग जल्दी जल्दी। सभी को पता ही है कि हम लोग आज क्या पढ़ने वाले हैं, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करें। सबसे पहले अनअकैडमी इंट्रोडक्टरी ऑफर। आपको पता ही है कि इस समय अनअकैडमी का यदि कोई सब्सक्रिप्शन आप लेते हैं 2023 के लिए डेढ़ साल का, तो आपको तिरसठ हजार रुपए में वो मिलेगा complete GS plus optional plus test series, notes, interview, pre main, CSAT, Hindi, English, सब कुछ। रेफरल कोड है सी के लाइव। जब भी आप सब्सक्रिप्शन लें अनअकैडमी का कोई भी, तो सी के एल आई वी ई मेरे इस रेफरल कोड को अप्लाई करें, इससे आपको टेन परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा और आपका जो सब्सक्रिप्शन है वो आपको बहुत ही कम अमाउंट में मिल जाएगा। प्लस मेरा पर्सनल गाइडेंस और मेंटोरशिप भी आपको अवेलेबल होगी। तो ये रेफरल कोड जरूर यूज करें किसी भी सब्सक्रिप्शन के लिए। और अगर आप चाहें तो आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं।
एक साल, दो साल या तीन साल का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन भी आप मेरा कोड यूज करके ले सकते हैं। इसमें आपको फिर टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा और आइकॉनिक की फैसिलिटीज भी, एक पर्सनल कोच मिलेगा, डेली आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस मिलेगी। तो आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन भी आप एक दो तीन साल का ले सकते हैं। लोन फैसिलिटी भी है, जो बच्चे एक बार में पे नहीं कर सकते उनके पास एक बढ़िया ऑप्शन है कि वो अनअकैडमी से लोन ले लें और लोन बहुत आसानी से लिया जा सकता है। सिर्फ आधार कार्ड, पैन कार्ड, तीन महीने का बैंक स्टेटमेंट आप दे दें, आप मेरा रेफरल कोड यूज करें और लोन के लिए अप्लाई करें। लोन मिलेगा बिना किसी ब्याज के, बिना किसी इंटरेस्ट रेट के। आप बारह ईएमआई में पूरे एक साल में अपना पैसा पे कर सकते हैं। तो लोन फैसिलिटी भी है, टेस्ट सीरीज मिल जाएगी बहुत सारी अलग अलग अभी आपको। तो हम लोग शुरू कर रहे हैं हमारा सेशन। सभी को एक बार फिर से नमस्कार, जय हिंद। चलिए करें शुरुआत। तो पहले मैं आपको भारत के संविधान के भागों के बारे में बता दूं। संविधान के जो हमारे प्रमुख भाग हैं, है ना, ये आप सभी को पता है कि हमारे संविधान में मूलतः बाईस भाग थे, वर्तमान में लगभग पच्चीस भाग हैं हमारे संविधान में। तो थोड़ा सा मैं आपको एक परिचय दे दूं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो नए हैं, जिन्हें नहीं पता कि संविधान में कहाँ क्या लिखा हुआ है, तो कौन सा भाग किस विषय से जुड़ा है और किन अनुच्छेदों में है, संविधान के किन अनुच्छेदों से वो जुड़ा है, कौन से अनुच्छेद उससे संबंधित है, वो मैं एक बार आपको बता देता हूं। सबसे पहले आपको जो हमारे संविधान का भाग एक मिलेगा, ये है यूनियन एंड इट्स टेरिटरी, संघ और उसका राज्य क्षेत्र। इसमें आप चार अनुच्छेद देखोगे, अनुच्छेद एक से लेकर चार तक, है ना। अनुच्छेद एक दो तीन चार भारत राज्यों का संघ होगा बजाय राज्यों के समूह के। अनुच्छेद एक में लिखा है। दो में लिखा है कि संसद जो है किसी नए राज्य को प्रवेश दे सकती है, स्थापना कर सकती है। तीन में राज्यों का पुनर्गठन है, आपको पता है राज्यों का पुनर्गठन संसद कर सकती है, सब डिटेल में आगे हम लोग पढ़ने वाले हैं। और अनुच्छेद चार कहता है कि साधारण बहुमत से ऐसा कोई भी संशोधन हो सकता है, किसी भी राज्य का पुनर्गठन और गठन वाला। फिर भाग दो हमारा नागरिकता है, अनुच्छेद पांच से लेकर ग्यारह तक संविधान में आपको नागरिकता के प्रावधान मिलेंगे। तो संविधान जब बना था, कौन व्यक्ति भारत का नागरिक होने के योग्य है, तो ये सब संविधान ने तय कर दिया था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास तक। इसके बाद संसद को शक्ति दी थी कि नागरिकता से जुड़ा हुआ कानून बनाए और फिर भारत में नागरिकता के प्राप्त करने के, अर्जित करने के और खोने के तरीके निर्धारित करे।
तो पांच से ग्यारह तक नागरिकता है। फिर भाग तीन में हमारा मैग्ना कार्टा, भारत के संविधान का मैग्ना कार्टा जिसे कहते हैं मौलिक अधिकार, फंडामेंटल राइट, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट इस कॉन्स्टिट्यूशन का जो माना जाता है वो यही भाग माना जाता है, क्योंकि ये सरकार के द्वारा बनाए जाने वाले कानूनों की हद तय करता है, लिमिट्स तय करता है। तो फंडामेंटल राइट्स वाला भाग बड़ा इंपॉर्टेंट है अनुच्छेद 12 से 35 में, है ना। तो ये आपको सबको पता है, इसको हम लोग पढ़ेंगे भी सही, जिसमें छह मौलिक अधिकार है। इसमें मूल ढांचा भी देखेंगे, संसद की शक्ति भी देखेंगे, केशवानंद भारती केस तक हम लोग सारी बात करेंगे पूरा के पूरा। फिर राज्य के नीति निर्देशक तत्व, जिसे हम लोग शासन के आधारभूत तत्व मानते हैं, डीपीएसपी जो एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना के लिए आयरलैंड के संविधान से लिया है, ये भाग चार में है, अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक, ठीक है, 36 से इक्यावन तक संविधान का भाग चार है। फिर आएगा मौलिक कर्तव्य, जो कि पहले नहीं था पर अब है, चार क, संविधान का भाग चार क और अनुच्छेद इक्यावन क में हमारे ग्यारह मूल कर्तव्य हैं। उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीस में संविधान संशोधन के द्वारा इनको जोड़ा गया था। फिर भाग पांच जो है वो यूनियन के नाम से जाना जाता है, यूनियन या संघ। संघ सरकार के बारे में कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका सब इसमें मिलेगा आपको संघ की। तो अनुच्छेद बावन से एक सौ इक्यावन तक पूरा भाग पांच है संविधान का संघ। लगभग देखो आप सौ अनुच्छेद है इसमें लगभग। तो अध्याय, इसमें भी अध्याय बटे हुए हैं। भाग पांच को आप अलग अलग अध्यायों में देख सकते हो। अध्याय एक जो है वो है कार्यपालिका, इसमें संघ की कार्यपालिका है, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्री परिषद, महान्यायवादी, ये सब बावन से अठहत्तर तक आपको मिलेगा संघ की कार्यपालिका में। फिर अध्याय दो है इसमें संसद, ये संघ की विधायिका, संघ की विधायिका आपको मिलेगी 79 से 122 तक। राज्यसभा, लोकसभा, विधेयक कैसे पारित होते हैं, कौन कौन से विधेयक, इनकी प्रक्रिया, बजट, इनके विशेषाधिकार, संयुक्त बैठक, सब कुछ आपको मिलेगा अध्याय दो में, भाग पांच में संसद, पार्लियामेंट। अध्याय तीन है राष्ट्रपति की विधायी शक्तियां। जी हाँ, भारत का संविधान राष्ट्रपति को भी विधायी शक्तियां देता है, जो इसी भाग के अध्याय तीन में है और अनुच्छेद 123 में है, जिसे आप लोग क्या कहते हो, अध्यादेश जारी करने की शक्ति, ऑर्डिनेंस या अध्यादेश जारी करने की भारत के राष्ट्रपति की जो शक्ति है वो आपके इसी भाग के अध्याय तीन अनुच्छेद 123 में है, जो कि 1935 के भारत शासन अधिनियम से ली गई है। अध्याय चार संघ की न्यायपालिका, जिसमें आता है भारत का शीर्ष अदालत सुप्रीम कोर्ट, सर्वोच्च न्यायालय से जुड़े हुए प्रावधान है 124 से 147 तक। 124 से 147 तक आपको क्या मिलेगा? भारत के संघ की न्यायपालिका, जितना भी सुप्रीम कोर्ट का प्रावधान है ना संविधान में, वो यही है। सुप्रीम कोर्ट में गठन कैसे हुआ, राज्यों इसमें कितने न्यायाधीश होंगे, सुप्रीम कोर्ट की शक्तियां क्या होगी, क्षेत्राधिकार क्या होंगे, तो सुप्रीम कोर्ट से जुड़े हुए सारे संवैधानिक प्रावधान आप यहाँ देखोगे। फिर इस अध्याय इसी भाग का अध्याय पांच, भाग पांच अध्याय पांच, संघ के इसी भाग में आपको एक पद मिलता है नियंत्रक महालेखा परीक्षक, जिसे आप केग भी कहते हो, सीएजी भी कहते हो, और ये एक बड़ा महत्वपूर्ण पद है जो अनुच्छेद 148 से 151 में आपको मिलेगा। ठीक है, 148 से 151 में टोटल चार अनुच्छेद हैं और ये चार अनुच्छेद जुड़े हैं सीएजी की शक्तियों, कर्तव्य, नियुक्तियों, इनकी रिपोर्ट आदि सबसे जुड़ा हुआ। तो ये आपका हो गया भाग पांच संघ। फिर भाग छह में ऐसे ही राज्य के लिए प्रावधान है। भाग छह राज्यों से जुड़ा है, ऐसे ही अध्याय में बटा हुआ है। इसमें राज्य की कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका सब इसमें आ जाएगा। ये भाग आपका अनुच्छेद एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस तक है, भाग छह राज्य। पिछली बार मैंने आपको जब संविधान की विशेषताएं पढ़ाई थी तब याद करिए कि हमने डिस्कस किया था कि भारत में एकल संविधान है। एकल संविधान मतलब यहाँ केंद्र और राज्यों का अपना अलग-अलग संविधान नहीं है, यहाँ केंद्र और राज्य का एक ही संविधान है। तो भाग छह में राज्यों के लिए प्रावधान आपको मिल जाएगा। सबसे पहले क्या आएगी? राज्य की कार्यपालिका, स्टेट एग्जीक्यूटिव। स्टेट एग्जीक्यूटिव 153, 167, इसमें आपके राज्यपाल, राज्यों के, राज्यों के मुख्यमंत्री, राज्यों की मंत्रिपरिषद और राज्य का महाधिवक्ता जो हमारा एडवोकेट जनरल होता है स्टेट का, आर्टिकल 165, वो आपको इसमें मिलेगा। राज्य का विधानमंडल, चूंकि दोनों जगह संसदीय प्रणाली है तो यहाँ भी वैसे ही विधानमंडल मिलेगा। यहाँ आपको विधानसभा तो हर राज्य में मिलेगी राज्य की विधायिका के रूप में, परंतु कोई कोई राज्य, जैसे हमारे यहाँ पर क्या है ना कि राज्यों में दो सदन अपनाना ऑप्शनल है। यदि कोई राज्य चाहे तो अपने यहाँ पर एक उच्च सदन विधान परिषद भी बना सकता है, और ये प्रावधान आपको मिलेंगे एक सौ अड़सठ से 212 में। विधान परिषद उच्च सदन हो जाएगा, विधानसभा निम्न सदन हो जाएगा, और उसके बाद में इनमें वैसा ही विधेयक पारित करने की प्रक्रिया, इनके विधायक सदस्यों के विशेष अधिकार वगैरह ये सब यहाँ मिलेगा। फिर राज्य की विधायी शक्तियां राज्यपाल की, अनुच्छेद 213 राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति देता है। तो राज्यपाल की विधायी शक्तियां वैसी ही जैसे राष्ट्रपति को 123 में, यहाँ 213 में।
फिर राज्यों के उच्च न्यायालय अनुच्छेद 214 से 232 में आपको मिलेंगे। 214 से 232 में हाईकोर्ट से जुड़े हुए प्रावधान। अब मेरी बात जरा ध्यान से सुनना, नॉर्मली भाग पांच और भाग छह जो है ना, भाग पांच और भाग छह, इनमें 89 का फॉर्मूला चलता है, ध्यान रखना, प्लस 89। जैसे मैं आपको बताऊं, राष्ट्रपति की जो शक्तियां हैं कौन सी, क्षमादान की, वो 72 में है, इसमें 89 प्लस करो तो कितना आएगा, 161। तो 161 में आपको राज्यपाल की क्षमादान शक्तियां मिलेगी। 76 में महान्यायवादी है, 89 प्लस करोगे तो 165 आएगा। 165 में महाधिवक्ता है, 76 में महान्यायवादी है। फिर 74 में केंद्रीय मंत्री परिषद है, एक में राज्य की मंत्री परिषद है, 75 में प्रधानमंत्री की नियुक्ति है और एक में आप देखोगे कि राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति है। तो यहाँ 89 का फॉर्मूला थोड़ा सा आप ध्यान रखना, सारे अनुच्छेद रटने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको ध्यान रखना है कि कहां कहां 89 वाले फॉर्मूले से काम बन जाएगा। एक याद होगा, जैसे अनुच्छेद 72 याद हुआ तो 161 आपको वैसे ही याद रहेगा, 76 याद होगा तो 165 वैसे ही याद हो जाएगा, 74 से एक 75 से एक ऐसा मैक्सिमम होगा। लेकिन हमेशा ऐसा हो ऐसा जरूरी नहीं है, हमेशा ऐसा हो जरूरी नहीं है, क्योंकि देखो राष्ट्रपति की अध्यादेश जारी करने की शक्ति 123 में है और राज्यपाल की अध्यादेश जारी करने की शक्ति 213 में है। अब यहां पर आप देखोगे कि 90 का डिफरेंस आ गया, 90, 89 की जगह 90 का डिफरेंस आपको दिखाई दे रहा होगा। तो ऐसा हमेशा जरूरी नहीं है, इसलिए कुछ कुछ आर्टिकल में 89 का, कुछ में 90 का, जो भी आप देखें ध्यान रखिए। जैसे 214 में हाई कोर्ट है, 124 में सुप्रीम कोर्ट है, 214 में हाई कोर्ट है। अब डिफरेंस कितना है, डिफरेंस 90 का होगा ना, तो 89 और कहीं कहीं 90 का, और वो आप अपने हिसाब से देख लेना। लेकिन ये याद रखने का एक अच्छा तरीका है। भाग पांच के साथ साथ भाग छह को आप लोग कवर कर सकते हो यहां से, ठीक है। मेरा काम है आपका काम आसान करना, बाकी आप और अच्छे से कर सकते हैं इसको। ऐसा जरूरी नहीं कि मैं जो आपको ट्रिक बता रहा हूं या जो मैंने बताया वही करेंगे और कुछ नहीं कर सकते। जो आप करना चाहें बस याद होना चाहिए। अल्टीमेटली मकसद क्या है, ठीक है, अल्टीमेटली मकसद है कि हमें ये चीजें याद होनी चाहिए कैसे भी हो। फिर राज्य के उच्च न्यायालय जैसे सुप्रीम कोर्ट था केंद्र में, यहाँ हाई कोर्ट है, 214 से 232 तक आपको हाई कोर्ट मिलेगा। 214 कहता है कि हर राज्य का एक उच्च न्यायालय होगा, पर संसद चाहे तो दो या दो से ज्यादा राज्यों के लिए एक उच्च न्यायालय का प्रावधान कर सकती है। फिर सबऑर्डिनेट कोर्ट्स, अधीनस्थ न्यायालय आपको मिलेंगे। उसके बाद 233 से 237 में अधीनस्थ न्यायालय है। तो ये जो आपकी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होते हैं ना, जिला न्यायालय, जिला और सत्र न्यायालय और उसके नीचे के अधीनस्थ न्यायालय, दीवानी न्यायालय, फौजदारी न्यायालय, वो सब यहाँ पर है। फिर भाग सात, छह तक तो हम आ गए, सात तो हटा दिया गया। संविधान का भाग सात आपको पता है कि सातवें संविधान संशोधन अधिनियम से जो कैटेगरी थी ए बी सी डी राज्यों की खत्म हो गई, तो सातवां भाग तो अब है ही नहीं संविधान। भाग आठ संघ राज्य क्षेत्र, यूनियन टेरिटरी, क्योंकि आपको पता है भारत में कुछ इलाके हैं जिन पर केंद्र का सीधा नियंत्रण है, है ना। इस समय भारत में आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो केंद्र शासित प्रदेशों से जुड़े हुए प्रावधान दो सौ उनतालीस से दो सौ बयालीस में है। यहाँ पर केंद्र किस प्रकार से शक्तियां रखता है वो सब आपको यहां मिल जाएगा। Is that clear? इसके बाद पंचायतें, ये तिहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था भाग। पंचायतें दो सौ तिरालीस से दो सौ तिरालीस न, इंग्लिश में बोलेंगे 243 से 243 ओ तक, 243 से 243 ओ तक भाग नौ में पंचायतें हैं। भाग नौ का चौहत्तरवें संविधान संशोधन से जोड़ा गया था। ये नगरपालिका है, 243 पी से शुरू होगा, 243 पी से 243 जेड जी तक, ठीक है। 243 243 पी से लेकर 243 जेड जी तक, ये आपका कौन सा भाग है? ये आपका भाग हो गया नौ क, पंचायतें, नगरपालिकाएं। फिर सहकारी समितियां नौ ख, ये बाद में जोड़ा है, आपको पता है, ये भी अभी जोड़ा हुआ है। सत्तानवेवा नाइन्टी सेवन संशोधन 2011, भारत में जो सत्तानवेवा संशोधन हुआ था 2011 में, इससे आप देखोगे कि हमारे यहाँ पर जोड़ा गया था ये भाग सहकारी समिति का। और नए आर्टिकल दो सौ तिरालीस ही है पूरा भाग नौ, नौ हो, नौ क हो, नौ ख हो, आर्टिकल 243 ही है, उसी में आगे बढ़ाते चले गए। अब जेड जी तक वहां था, तो जेड एच से लेकर जेड टी तक आपका सह, जो है सहकारी समिति। फिर भाग दस, अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्रों से जुड़ा हुआ है 244, 244 क। फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट जो है हमारा भाग 11 केंद्र राज्य संबंध। केंद्र राज्य संबंधों में आपको यहाँ पर भाग 11 मिलेगा। दो संबंध है, इसका अध्याय एक केंद्र राज्य विधायी संबंध से जुड़ा है और इसका अध्याय दो केंद्र राज्य प्रशासनिक संबंध से जुड़ा है। वैसे जब आप केंद्र राज्य संबंध पढ़ते हैं तो केंद्र राज्य संबंधों में आप पढ़ते होंगे ना कि केंद्र और राज्य के बीच में तीन तरह के संबंध हैं, विधायी संबंध, प्रशासनिक संबंध, वित्तीय संबंध। तो भाग 11 में केंद्र राज्य विधायी और प्रशासनिक संबंध है। 245 से 255 तक विधायी संबंध और 256 से 263 तक केंद्र राज्य प्रशासनिक संबंध। यहां तक समझ में आ गया? ठीक है। इसके बाद में आप देखोगे अध्याय 12, ये केंद्र राज्य वित्तीय संबंध के रूप में भी लोग पढ़ते हैं। यहां आपको केंद्र और राज्य के फाइनेंशियल रिलेशन मिलेंगे। ये जो भाग है इसका नाम है वित्त संपत्ति संविदाएं और वाद। 264 से लेकर 300 ए तक अनुच्छेद है इसमें, संविधान का भाग 12। और इसमें क्या क्या है जरा देखो। इसमें वित्त है 264 से 291 में, कौन से सरकार को कहां कहां अधिकार होगा टैक्स वगैरह वसूल करने का, ऋण लेना, केंद्र और राज्य सरकारों का ऋण लेना, कर्ज लेना, उधार लेना, यहां मिलेगा आपको दो सौ बानवे, दो सौ तिरानवे। संपत्ति, संविदाएं, अधिकार, बाध्यताएं और वाद दो सौ चौरानवे से 300 में। और आखिरकार जो हमारे एक संपत्ति का अधिकार था ना, आपने पढ़ा होगा कि एक मौलिक अधिकार हुआ करता था अनुच्छेद 31 में, संपत्ति का मौलिक अधिकार, उसको चवालीसवां संविधान संशोधन से हटाया 1978 से, और अब ये क्या बन गया है, अब ये यहां पर अब ये बन गया है आपका एक सामान्य संवैधानिक अधिकार। अभी भी एक संवैधानिक अधिकार है, लेकिन अब जो है ये संवैधानिक अधिकार मौलिक अधिकार नहीं रहा है। तो 300 क में संपत्ति का अधिकार भाग 12 में है। फिर भाग 13 में क्या है, भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार, वाणिज्य और समागम, जैसे एक राज्य से दूसरे राज्य में माल जाता है, व्यापार होता है, तो भारत के पूरे के पूरे क्षेत्र में व्यापार और वाणिज्य को लेकर क्या प्रावधान है वो सारा 301 से 307 में आपको मिलेगा।
भाग तेरह। अब भाग चौदह में क्या है? लोक सेवाएं, संघ और राज्यों के अधीन सेवाएं भाग 14 में है, अनुच्छेद है 308 से 323, ठीक है। अध्याय एक है इसमें सेवाएं और अध्याय दो है लोक सेवा आयोग, जिसमें एक केंद्र संघ के लिए UPSC और राज्यों के लिए स्टेट पीएससी होता है। इसी के साथ संयुक्त लोक सेवा आयोग भी हो सकता है, joint state public service commission. तो 315 से 323 में लोक सेवा से जुड़े हुए प्रावधान आपको, लोक सेवा आयोग से जुड़े हुए प्रावधान आपको मिलेंगे। भाग 14 है ना, 15 के पहले 14 ए ट्रिब्यूनल अधिकरण, ये बाद में जोड़ा गया, ये भी बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 से जोड़ा गया और ये 323 क से 323 ख तक ट्रिब्यूनल आपको मिलेगा। भाग 14 के बाद 15 निर्वाचन इलेक्शन आपको यहां मिलेगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो आप देखते हो वो यहीं से है, मतदान करने का अधिकार भी आपको यही मिलेगा। 324 से 329 क, इसमें अनुच्छेद 324 भारत में एक इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के गठन की बात करता है, प्रावधान करता है, ठीक है, आ गया समझ में? ओके, तो ये ये भाग पंद्रह है निर्वाचन। ये सब याद रखना कि इलेक्शन किस भाग में है, लोक सेवाएं किस भाग में, केंद्र राज्य विधायी संबंध का है, केंद्र राज्य वित्तीय संबंध का है, सब पता होना चाहिए आपको। फिर भाग सोलह कुछ वर्गों से संबंधित विशेष प्रावधान है, 330 से 342 क, यहीं पर आपको एससी एसटी का लोकसभा में विधानसभा में आरक्षण वगैरह सब मिल जाएगा। एंग्लो इंडियन का भी पहले यही हुआ करता था, लेकिन एंग्लो इंडियन अब हटा दिया। फिर संविधान का भाग सत्रह, ये है राजभाषा। हमारे संघ की भाषा कौन सी होगी, राज्यों की भाषाएं कौन सी होंगी, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की भाषाएं कौन सी होंगी, सारा भाषा का मामला आपको यहां मिलेगा। ये है हमारे संविधान का भाग सत्रह, इसके अध्याय है पर ध्यान रखना। अध्याय एक संघ की भाषा, अध्याय दो प्रादेशिक भाषा, अध्याय तीन सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट और अन्य न्यायालयों की भाषा, अध्याय चार विशेष निदेश। तो ये भाग आपका तीन सौ तिरालीस से तीन सौ इक्यावन तक, जैसे संघ की भाषा ठीक है हिंदी होगी, लेकिन चूंकि संविधान जब लागू हुआ था तो सभी पूरे भारत में तो हिंदी बोली नहीं जाती थी, तो अंग्रेजी को कुछ साल के लिए जारी रखा गया और ये माना गया कि बाद में हिंदी को राजभाषा बना लिया जाएगा, लेकिन वो आज तक हो नहीं पाया है। तो ये राजभाषा वाला भाग आपको यहां मिलेगा जिसमें चार अध्याय हैं, भाग सत्रह। उसके बाद तो बहुत बढ़िया भाग आता है, सबसे मजेदार भाग, आपात उपबंध, इमरजेंसी। भारत के संविधान का भाग अठारह, इमरजेंसी से जुड़ा हुआ है, आपात उपबंधों से। इसमें तीन तरह के आपात मिलेंगे आपको, तीन सौ बावन से तीन सौ साठ में, बताने की जरूरत नहीं है। तीन सौ बावन, तीन सौ बावन जो है राष्ट्रीय आपातकाल है, तीन सौ छप्पन जो है राज्य में राष्ट्रपति शासन है, और तीन सौ साठ जो है वो वित्तीय आपातकाल। फिर उसके बाद मिसलेनियस वाला भाग है, भाग उन्नीस मिसलेनियस प्रकीर्ण, भाग बीस संविधान का संशोधन। इस संविधान में संशोधन करने की संसद की शक्ति, भाग बीस अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, ये बहुत इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है हमारे संविधान का, तीन सौ अड़सठ। फिर भाग इक्कीस अस्थायी संक्रमणशील और विशेष उपबंध, मतलब कुछ राज्यों के लिए भारत में जो विशेष उपबंध है, जैसे कई राज्यों को विशेष राज्य का दर्जा है, जैसे जम्मू कश्मीर जो है वो भी इसी में तीन सौ सत्तर, तीन सौ इकहत्तर जो आप पढ़ते हो ना, तीन सौ उनहत्तर से तीन सौ बानवे तक ये संविधान का भाग इक्कीस, ठीक है। <clears throat> तो संविधान का भाग इक्कीस जो है वो किससे जुड़ा है, कुछ मतलब ये भाग अस्थायी एक्चुअली, इसीलिए तो तीन सौ सत्तर को हमने परिवर्तित कर दिया क्योंकि ये स्थायी नहीं है, अस्थायी है। संक्रमणशील उपबंध इसमें किए गए विशेष कुछ राज्यों की परिस्थितियों को देखते हुए। इसमें आप देखोगे कि ग्यारह राज्य हैं जो आप पढ़ते हो ना, महाराष्ट्र, गोवा और ये सारे राज्य इसमें। फिर इस संविधान का अंतिम भाग, भाग बाईस, बाईस पर जाकर ये संख्या पूरी हो गई। इसमें आप इस संविधान का, ठीक है, आखिरी भाग जो है ये संक्षिप्त नाम, प्रारंभ, हिंदी में पाठ और ये सब कुछ मिलेगा आपको। आर्टिकल है तीन सौ तिरानवे से तीन सौ पचास, तीन सौ तिरानवे, तीन सौ चौरानवे और तीन सौ पचास। इसी के साथ में ये संविधान जो है हमारा समाप्त हो जाता है। तो ये मैंने आपको जो बताया है ना, ये हमारे संविधान के वो भाग हैं जिनमें इसको बांटा गया है पार्ट्स में, और उनसे जुड़े हुए आर्टिकल्स हैं, अनुच्छेद हैं। अब हम पढ़ेंगे संविधान की अनुसूचियों पर एक नजर डाल लेते हैं। जब ये संविधान बना था तो इस संविधान में आठ अनुसूचियां थी और वर्तमान में इस संविधान में बारह अनुसूचियां आपको दिखाई देती है। तो कौन सी अनुसूची में क्या मामला है, किससे जुड़ी हुई है, एक बार जरा इस पर भी निगाह डाली जाए। ठीक है, चलो एक बार इसके ऊपर भी थोड़ा सा देख लेते हैं।
अब कई सारे बच्चे क्या करते हैं ना, कई सारे बच्चे पूछते हैं कि सर अनुच्छेद कैसे याद करें, इतने सारे हैं। तो मैं आपको बताता हूं कि सबसे अच्छा तरीका यही है जो अभी मैंने आपको बताया। संविधान के जो भाग हैं, कितने भाग हैं मैंने आपको बताया कि वैसे तो बाईस है, यूं पच्चीस है। तो आपको करना क्या है कि कौन सा भाग कौन कौन से अनुच्छेद में है, बस इतना अगर आपको पता है। जैसे मौलिक अधिकार अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक भाग तीन, छत्तीस से इक्यावन भाग चार, तो आपको याद रखने में आसानी होगी। जैसे अगर मान लीजिए मैंने आपसे कहा कि कोई भी एक मौलिक अधिकार, तो आपको पता है कि वो भाग तीन का मामला है, तो बारह से पहले नहीं होगा और पैंतीस के बाद में नहीं होगा, क्योंकि बारह से पैंतीस के अंदर में है। तो इसका सबसे अच्छा जो तरीका है ना <clears throat> वो यही है कि संविधान, मैं ऐसे ही करता था जब मैं तैयारी करता तो मुझे अच्छे से पता होता होता कि संविधान के किस भाग में क्या है और कौन-कौन से आर्टिकल है, तो फिर उसको याद रखना आसान हो जाता था। आया समझ में? अब प्रकीर्ण मतलब मिसलेनियस, मिसलेनियस शब्द का मतलब नहीं समझ में आता आपको, जो कुछ भी ऐसा बचा कुचा है वहां डाल दिया जाता है मिसलेनियस में, विविध में। तो अब यहां पर आपको मैं अनुसूचियां बता रहा हूं कि क्या-क्या अनुसूचियां संविधान में है और किससे जुड़ी हुई है। टोटल बारह है। पहली अनुसूची है हमारे राज्यों के नाम, उनके न्यायिक क्षेत्र से जुड़ी हुई। इस समय भारत में अट्ठाईस राज्य हैं और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। ये आप कहां देखते हो? ये आपको यहां मिलेगा। यदि कभी भी कोई नए राज्य का गठन होता है, यदि कोई भी नया राज्य बनता है या किसी भी तरह का राज्य के नाम में परिवर्तन या कुछ भी परिवर्तन होगा, तो वो पहली अनुसूची में संशोधन करना पड़ता है उसके लिए। ठीक है, इज दैट क्लियर? तो ये पहली अनुसूची है। दूसरी अनुसूची में क्या है देखो, दो और इसमें संघ राज्य क्षेत्रों के नाम और उनकी सीमाएं हैं। दूसरी अनुसूचियों में कुछ विशेष अधिकारी पदाधिकारी हैं जिनके वेतन भत्ते, विशेष अधिकार और इससे जुड़े हुए प्रावधान यहां मिलेंगे। खास करके आप देखोगे कि कुछ ऐसे वेतन भत्ते होते हैं जो संचित निधि पर भारित होते हैं। तो संचित निधि पर भारित लोगों के वेतन भत्तों के बारे में एक आपको आइडिया दूसरी अनुसूची से मिलेगा। और दूसरी अनुसूची में हो सकता है कि आपसे पूछा जाए कभी भी कि दूसरी अनुसूची में संविधान में किन-किन पदाधिकारियों का जिक्र किया गया, नाम आया है, कौन-कौन से भारत के अधिकारी पदाधिकारी यहां पर है। पहला नंबर, पहला नाम है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, भारत के राष्ट्रपति, फिर राज्यों के राज्यपाल, तो भारत के राष्ट्रपति के वेतन भत्ते ये सब आपको यहाँ मिलेंगे, राज्यों के राज्यपाल के आपको यहाँ मिल जाएंगे, लोकसभा का अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, speaker and deputy speaker of Lok Sabha आपको यहाँ मिल जाएगा। तीसरी दूसरी अनुसूची में फिर आपको राज्यसभा का सभापति, उपसभापति। अब आप ये सोचोगे कि उपराष्ट्रपति कहाँ गया, है ना, राष्ट्रपति के बाद सीधा राज्यपाल आ गए, तो उपराष्ट्रपति कहाँ है भाई? याद रखना कि भारत के उपराष्ट्रपति को उपराष्ट्रपति के तौर पर कुछ नहीं मिलता है, एक रुपया भी नहीं मिलता है। उपराष्ट्रपति के तौर पर उनका कोई वेतन भत्ता नहीं होता, क्योंकि काम ही नहीं है कुछ। जो कुछ भी भारत के उपराष्ट्रपति करते हैं वो राज्यसभा के सभापति के रूप में काम करते हैं, वो पदेन सभापति है यहाँ के। तो राज्यसभा के सभापति के रूप में उनको वेतन भत्ता मिलता है, जो दूसरी अनुसूची में यही वेतन भत्ता, और ये भारत की संचित निधि पर भारित है। फिर आपको यहाँ राज्यसभा के उपसभापति मिल जाएंगे, ये सबका वेतन भत्ता भारित होगा। फिर राज्य विधानसभाओं के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, इनका वेतन भत्ता राज्य की संचित निधि पर भारित होता है, ठीक है। फिर राज्य विधान परिषद, अगर किसी राज्य में विधान परिषद है तो उनके सभापति उपसभापति का वेतन भत्ता भी राज्य की संचित निधि पर भारित होता है। फिर भारत के सुप्रीम कोर्ट के जज, सुप्रीम कोर्ट के जितने भी न्यायाधीश हैं, इनके वेतन भत्ता पेंशन सब भारत की संचित निधि पर भारित होता है, ठीक है। फिर इसके बाद में आपको मिलेगा हाई कोर्ट के न्यायाधीश, हाई कोर्ट के जज। अब याद ये रखना कि हाई कोर्ट का जो जज होता है उसका वेतन राज्य की संचित निधि पर भारित होता है, और हाई कोर्ट के जज की जो पेंशन होती है ना, हाई कोर्ट के जज को पेंशन भारत सरकार देती है। समझ में आ गई मेरी बात? हाई कोर्ट के जज का जो वेतन भत्ता है वो राज्य की संचित निधि पर भारित होता है, जिस राज्य में वो जज के रूप में काम कर रहा है। लेकिन उनकी पेंशन, उनकी पेंशन भारत सरकार की संचित निधि पर भारित होती है, उनको पेंशन भारत की सरकार देती है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। मतलब जब तक वो काम कर रहे हैं राज्य उन्हें देंगे, रिटायरमेंट के बाद भारत सरकार देगी। ओके। और इसके बाद अगला बड़ा पद है नियंत्रक महालेखा परीक्षक। भारत के controller and auditor general of India, जो मैंने आपको बताया 148 से 151 में, इनका जिक्र भी आपको दूसरी अनुसूची में मिलेगा। इनके वेतन भत्ते भी संचित निधि पर भारित किए गए हैं।
ठीक है, अब आ जाओ तीसरी अनुसूची, दो अनुसूची हो गई। तीसरी अनुसूची जो है इसमें क्या है, इसमें है शपथ का फॉर्मेट। क्या है ना कि उस लेवल पर एक संवैधानिक पद पर जब व्यक्ति जाता है ना, तो वो जो शपथ लेता है वो शपथ मनमानी थोड़ी होती है कि कुछ भी उठा के बोल देगा, कसम खा लेगा। एक फॉर्मेट होता है हर पद के लिए। भारत में ऐसी शपथ का फॉर्मेट बना हुआ। एक सांसद शपथ लेगा तो किस फॉर्मेट में लेगा, सुप्रीम कोर्ट का जज शपथ लेगा तो किस फॉर्मेट में लेगा, क्योंकि अपने अपने कर्तव्यों से जुड़ा मामला है। जो व्यक्ति जैसे मुख्यमंत्री है वो पद और गोपनीयता की शपथ लेते हैं, अंतःकरण की शुद्धता से निर्वहन करेंगे संविधान के प्रावधानों का, कानून का, इसकी जो है निष्ठा का वो एक शपथ लेते हैं। तो ये फॉर्मेट आपको यहां मिलेगा। तीसरी अनुसूची में विभिन्न उम्मीदवारों द्वारा ली जाने वाली शपथ के प्रारूप हैं। इसमें आपको मिलेंगे केंद्र के मंत्री, सारे संघ के मंत्री, उनका फॉर्मेट भी यही है कि अगर कोई व्यक्ति केंद्रीय मंत्री बनेगा तो वो किस प्रकार के फॉर्मेट में शपथ लेगा। फिर कोई भी व्यक्ति जो संसद के लिए निर्वाचन में खड़ा होना चाहता है, उम्मीदवार होना चाहता है, लोकसभा या राज्यसभा के चुनाव में, संसद के सदस्य, अब निर्वाचन के पहले शपथ का फॉर्मेट और जीतने के बाद संसद के सदस्य के तौर पर शपथ का फॉर्मेट वो भी यही है। फिर इसके बाद आपको मिलेगा सुप्रीम कोर्ट के जज। तीसरी अनुसूची में सुप्रीम कोर्ट के जज जिन्हें राष्ट्रपति शपथ दिलाते हैं, फॉर्मेट यही है। सीएजी भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षक के शपथ का फॉर्मेट भी यही है। फिर केंद्र की तरह राज्यों के मंत्री की शपथ का फॉर्मेट भी यहाँ है। राज्य विधानमंडल के निर्वाचन के लिए जो व्यक्ति खड़े होना चाहते हैं उनका भी यही है। फिर राज्य विधायिका के सदस्य एमएलए वगैरह का फॉर्मेट भी है। और हाईकोर्ट के जज, हाईकोर्ट के जज जिन्हें राज्यपाल शपथ दिलाते हैं उनकी शपथ का फॉर्मेट भी यही है। अब इसमें कौन नहीं है, देखो इसमें सबसे बड़ा नाम नहीं है राष्ट्रपति। भारत के राष्ट्रपति की शपथ का फॉर्मेट अनुच्छेद 60 में दिया है, संविधान के अंदर ही दिया है, यहां है ही नहीं। इसी तरह भारत के उपराष्ट्रपति का शपथ का फॉर्मेट भी यहां नहीं मिलेगा और राज्यों के राज्यपालों की शपथ का फॉर्मेट भी आपको यहां नहीं मिलेगा। ठीक है, जिस प्रारूप में ये शपथ लेते हैं वो संविधान में ही दे रखा है। तो ये हो गया तीसरी अनुसूची। चौथी अनुसूची में क्या है? चौथी अनुसूची में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए, अच्छा एक क्वेश्चन मैं आपको बताऊं, एक बार एक क्वेश्चन पूछा था, बहुत अच्छा क्वेश्चन है जो आप लोगों को भी थोड़ा सा कंफ्यूज कर सकता है या आपका भी गलत हो सकता है कभी आए तो। क्वेश्चन था, भारत के निर्वाचन आयोग के वेतन भत्ते, नहीं वे निर्वाचन आयुक्त जो होता है, मुख्य निर्वाचन आयुक्त, उसके वेतन भत्ते दूसरी अनुसूची के अनुसार भारत की संचित निधि पर भारित होते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त के वेतन भत्ते जो हैं वो भारत की संचित निधि पर भारित तो होते हैं, ये सच है, लेकिन दूसरी अनुसूची में उनका नाम नहीं है। ऐसे कई सारे नाम नहीं है यहां पर, ध्यान ये रखना जो मैं आपको बताना चाहता हूं कि उनके वेतन भत्ते संचित निधि पर भारित हैं, लेकिन उनका नाम दूसरी अनुसूची में नहीं। ये बात समझ में आ रही है आपको? बस आपको ये याद रखना है कि दूसरी अनुसूची में नाम किस किस का है। ये जो नौ पॉइंट मैंने आपको बताए हैं इनका नाम दूसरी अनुसूची में है। इसके अलावा जिन लोगों के वेतन भत्ते संचित निधि पर भारित हैं उनका नाम यहां नहीं है। यूपीएससी या निर्वाचन आयोग, केंद्रीय सतर्कता आयोग, इनके सबके वेतन भत्ते संचित निधि पर भारित होते हैं, पर उनका नाम आपको यहां पर नहीं मिलेगा। ये बात अपने दिमाग में अच्छे से डाल दीजिए, ठीक है। चलिए अब हम लोग चौथी अनुसूची की तरफ आते हैं। भारत का जो उच्च सदन है, हमारा जो राज्यसभा वाला सदन है, राज्यसभा में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की जो सीटें हैं उनका बंटवारा यहां किया गया। अब कई लोगों को लगता है कि क्या केंद्र शासित प्रदेशों में भी राज्यसभा की सीटें होती हैं? बिल्कुल, जिन केंद्र शासित प्रदेशों में विधानसभाएं हैं उन केंद्र शासित प्रदेशों की राज्यसभा में सीटें हैं। जिन यूनियन टेरिटरीज में विधानसभा नहीं है, जैसे दमन दीव, दादर नगर हवेली, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार, तो वहां पर राज्यसभा की सीटें आपको नहीं मिलेंगी। तो राज्यसभा में किसकी कितनी सीटें हैं ये आपको मिलेगा चौथी अनुसूची में। पांचवी अनुसूची अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण से जुड़ी हुई है। छठी अनुसूची में चार राज्य हैं, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम। ठीक है, पांचवी में दस राज्य हैं, छठी में चार राज्य हैं, और इन चार राज्यों में आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, इन चार राज्यों में जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में उपबंध है। हाल ही में यह अनुसूची चर्चा में थी, आपने देखा होगा।
अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश का नाम आपको यहां नहीं दिख रहा है। अरुणाचल प्रदेश इस लिस्ट में आना चाहता है। चौथी अनु छठी अनुसूची के इन चार राज्यों में अरुणाचल प्रदेश भी ये चाहता है कि उसकी एंट्री हो जाए और संसद ऐसा कर सकती है अगर चाहे तो साधारण बहुमत से। पांचवी छठी अनुसूची को संशोधित करने के लिए संसद को विशेष बहुमत की जरूरत नहीं है। संसद पांचवी और छठी अनुसूची में साधारण बहुमत से संशोधन कर सकती है। सातवीं अनुसूची में केंद्र राज्य की भी शक्तियों का बंटवारा बहुत बढ़िया खूबसूरत तरीके से किया गया है। इसमें कुल तीन सूचियां हैं, तीन लिस्ट हैं। एक है संघ सूची, दूसरी है राज्य सूची और तीसरी है समवर्ती सूची। संघ सूची के ऊपर कानून बनाने का अधिकार संघ को है, संसद को है। इसमें जो भी विषय है एक्सक्लूसिवली, आई रिपीट एक्सक्लूसिवली, जो अधिकार होगा अनन्य रूप से संसद का होगा। इसमें मूल रूप से सत्तानवे सत्तानवे विषय थे, पर वर्तमान में अट्ठानवे हैं। अभी कई लोग जो है अपडेट नहीं है ना, उन्हें लगता है कि इसमें सौ विषय हैं, लेकिन अब आपकी संघ सूची में अट्ठानवे सब्जेक्ट्स हैं, सौ नहीं है, अट्ठानवे है। राज्य सूची में पहले छाछठ थे, फिर इकसठ हो गए और अभी उनसठ है। ठीक है, देखो यहां लिखता जाता हूं, संघ सूची में अभी आपके अट्ठानवे सब्जेक्ट्स हैं, राज्य सूची में अभी आपके उनसठ सब्जेक्ट्स हैं, इसमें पहले इकसठ थे और कम हो गए। और समवर्ती सूची में फिलहाल आपको बावन विषय मिलेंगे, पहले सैतालीस थे और अभी बावन है। तो ये करंट सिनेरियो है कि वर्तमान में संघ सूची में, राज्य सूची में और समवर्ती सूची में कितने कितने विषय, सब सातवीं अनुसूची का मामला है। आठवीं अनुसूची तो अब मुझे शायद आपको बताने की जरूरत नहीं है कि भारत में क्या, किस मामले से भारत की मान्यता प्राप्त राजभाषा है। जब संविधान बना था तो इस संविधान ने चौदह भाषाओं को मान्यता प्राप्त भाषा का दर्जा देके इस अनुसूची में ऐड किया। बाद में हमने आठ भाषाएं और जोड़ ली और वर्तमान में इस अनुसूची में बाईस भाषाएं हैं। ठीक है, अब कौन कौन सी देखो, मूल रूप से चौदह, फिलहाल बाईस। असमिया, बांग्ला, बोडो, डोगरी, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, ओडिया, पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, तमिल, तेलुगु और उर्दू। अब आपने एक चीज नोट की होगी, इस अनुसूची में अंग्रेजी नहीं है, इंग्लिश।
कई लोगों को शायद ये बात नहीं पता हो, उन्हें लगता हो शायद एक कॉमन सेंस लगा लेते होंगे वो कि इसमें अंग्रेजी, लेकिन आठवीं अनुसूची की 22 भाषाओं में अंग्रेजी नहीं है, है ना। अब पंद्रहवीं भाषा सिंधी को जोड़ा गया 21वें संविधान संशोधन 1967 से। कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली को उन्नीस सौ बानवे के इकहत्तरवें संविधान संशोधन से जोड़ा गया और बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली को 2003 के बानवे संशोधन अधिनियम से जोड़ा गया। तो इस तरीके से आप देखोगे कि वर्तमान में 15 के बाद 16 और 3 18 और 4 22। आखिरी बार चार भाषाएं जोड़ी गई थी, ठीक है। सब्जेक्ट मीन्स विषय, कानून बनाते हैं ना, जैसे आप कोई भी रक्षा, रक्षा से जुड़ा हुआ कानून बनाओ तो रक्षा एक विषय हो गया। मेरी बात समझ रहे हैं आप लोग? कोई भी विषय आप ले लो और उस पर जुड़ा हुआ कानून तो एक सब्जेक्ट हो जाएगा। जैसे संचार है ना, इसे विदेशी मामले, बैंक, बैंक से जुड़े हुए मामलों पर कौन कानून बनाएगा तो बैंक एक सब्जेक्ट हो गया, विषय हो गया, इस पर कानून संसद बनाएगी, ये संघ सूची में आता है। पुलिस, अब पुलिस से जुड़े हुए कानून कौन बनाएगा? राज्य बनाएगा। स्थानीय स्वशासन, ये एक विषय हो गया, इस पर राज्य कानून बनाएंगे। तो ये हो गई आपकी 22 भाषाएं। आखिरी बार बानवे संविधान संशोधन 2003 के द्वारा चार भाषाएं जोड़ी गई थी, बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली। अभी नवी अनुसूची। अब यहां तक तो संविधान बनाने वाले ने बना दी थी, संविधान सभा ने सब कर दिया था। नवी अनुसूची जोड़ी गई उन्नीस सौ इक्यावन में पहले संविधान संशोधन द्वारा। इसमें क्या है, इसमें क्या है ये भी मैं आपको बता दूं। इसमें यह है कि भू सुधारों और जमींदारी प्रणाली के उन्मूलन से संबंधित जो राज्य विधानमंडल के और अन्य मामले थे और जो संसद के कानून थे, उनको क्या किया गया, जुडिशियल रिव्यू से बचाने की कोशिश की गई। क्योंकि आप सब जानते हैं कि अनुच्छेद 31 में संपत्ति का मौलिक अधिकार था। अब सरकार ने, ये सब आपको पूरी स्टोरी पता है, जब हम आजाद हुए तो हमारे देश में एक वर्ग ऐसा था जिनके पास में बहुत सारी जमीनें थी, जो जमींदार के नाम से जाने जाते थे, जागीरदार के नाम से जाने जाते थे। आपने पुरानी मूवीज में देखा होगा ना, एक ठाकुर टाइप का व्यक्ति होता था, ये एक हवेली होती थी जिसकी गांव में सब उसे ठाकुर साहब कहते थे, कुछ लोग उसे जमींदार के नाम से जानते हैं।
तो उनके पास में सारी जमीन ठाकुरों की या जमींदारों की होती थी। जो किसान खेती करते थे उनके पास कोई जमीन नहीं होती थी, वो सिर्फ खेती करते थे और सारा अनाज वो जमींदार का या ठाकुर का होता था, ठीक है, उस पर किसानों का हक नहीं होता था। अब जब संविधान लागू हुआ और जब हमारा देश आजाद हो गया तो हमने इस प्रणाली को खत्म करना था। जिस जमीन पर किसान खेती कर रहा था वो जमीन ठाकुर से लेकर जमींदार से लेकर किसान को देनी थी। तो सरकार ने कहा कि आज से सारी जमीन आपकी, लेकिन जो जमींदार था वो कोर्ट चला गया कि संपत्ति का मौलिक अधिकार है, आप मेरी संपत्ति मुझसे नहीं छीन सकते। तो उसके बाद ही आपको पता है कि सरकार ने क्या किया, भूमि सुधार कानून लागू किए, भूमि सुधार कानून बनाए, इसको मौलिक अधिकार के उल्लंघन के आधार पर चैलेंज किया गया। तो सरकार ने क्या किया, जुडिशियल रिव्यू से बचना जरूरी था क्योंकि उनके सारे कानून धड़ाधड़ रद्द हो रहे थे। तो सरकार ने क्या किया, एक पर्दा डाल दिया। क्या किया, पर्दा डाल दिया, और वो पर्दा है नवी अनुसूची। समझ रहे हो आप? नवी अनुसूची को जोड़ दिया और उसमें यह प्रावधान कर दिया कि जो भी कानून सरकार इसमें डाल देगी उन कानूनों का जुडिशियल रिव्यू नहीं हो सकता। अनुच्छेद तेरह न्यायपालिका को जुडिशियल रिव्यू की शक्ति देता है और अगर रद्द करने की शक्ति भी देता है। अगर मान लीजिए कि वो कानून गलत है तो उसे रद्द भी कर सकती है न्यायपालिका मौलिक अधिकारों के उल्लंघन के आधार पर। तो नवी अनुसूची जोड़ दी गई, इसमें पहले तेरह और वर्तमान में दो सौ बयासी, टू एटी टू अधिनियम है। अब बहुत सालों तक तो ये पर्दा, ठीक है, बना रहा, ये पर्दा था, पर्दे के पीछे क्या चल रहा है न्यायपालिका नहीं देख सकती। 2007 में सुप्रीम कोर्ट ने ये पर्दा हटा दिया। 2007 में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि अब हम इस पर्दे के पीछे भी देखेंगे। बात समझ में आ रही है? 2007 में सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत ही ऐतिहासिक फैसला दिया कि 24 अप्रैल 1973, 75 की जगह 73 कर लेना, केशवानंद भारती केस के बाद की बात है, जितने भी मामले कानून आपने डाले हैं नवी अनुसूची में हम उनका जुडिशियल रिव्यू कर सकते हैं। तो वर्तमान स्थिति यह है कि आपके इस नवी अनुसूची का जुडिशियल रिव्यू अब हो सकता है। 2007 में यह फैसला आया था कि 73 के बाद, 2007 के बाद नहीं, 73 के बाद जितने कानून नवी अनुसूची में डाले हैं उनके ऊपर कोई पर्दा नहीं रहेगा, उसके पहले वाले कानूनों को आपको पर्दा में रखना है तो रखो।
1973, 75 नहीं होगा वो। फिर 10वीं अनुसूची, आपको पता है कि अब 10वीं अनुसूची का मामला भी गड़बड़ है। पहले संविधान में एक संशोधन हुआ था 35वां, जरा ध्यान से समझना, कई बच्चे कंफ्यूज है इसलिए बता रहा हूं। 35वां संविधान संशोधन जो हुआ था, इसके द्वारा पहले एक 10वीं अनुसूची जोड़ी थी सिक्किम के लिए, और सिक्किम को भारत का एक संबद्ध राज्य बनाया था। अब हुआ क्या कि सिक्किम को बना लिया संबद्ध राज्य, 10वीं अनुसूची जोड़ दी उसके लिए, लेकिन सिक्किम की जनता चाहती थी कि भारत में पूरा विलय हो, तो पैंतीस, छत्तीसवां संविधान संशोधन हुआ और छत्तीसवां संविधान संशोधन के द्वारा सिक्किम को भारत का एक पूर्ण राज्य बनाया और वो 10वीं अनुसूची को फिर से हटा दिया। मतलब पहले 9 थी, फिर 10 हो गई और फिर 9 हो गई। ये मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि कई बच्चे क्या करते हैं कि वो सीधे 9वीं अनुसूची से 10वीं अनुसूची में या दल बदल में आ जाते हैं। बाद में जब फिर कभी उनसे सिक्किम वाला मैटर पूछा जाता है तो फिर वो ये बोलते हैं कि सर हमने तो पढ़ा ही नहीं, हमें तो इतना पता है कि 10वीं अनुसूची का संबंध दल बदल से। सही है, सही है आप लोग, लेकिन किसी जमाने में 10वीं अनुसूची का संबंध सिक्किम से था, ये आपको पता होना चाहिए। भले ही वो आज नहीं है, लेकिन ऐसा हुआ था, कम से कम इसकी जानकारी हमारे दिमाग में होना चाहिए। ठीक है, तो 10वीं अनुसूची को हटा दिया गया और फिर उसके बाद 1985 में जब दल बदल कानून बना तो फिर 10वीं अनुसूची के नाम से एक अनुसूची और जुड़ गई। ठीक है, 10वीं अनुसूची में क्या हुआ, 10वीं अनुसूची में आप यहां देखोगे कि संसद और विधानसभा में जो सदस्य होते हैं, अब जनता तो चुन ले, आपके यहां से कोई व्यक्ति खड़ा हुआ, आपने उसको चुन लिया, अब चुनने के बाद क्या हो गया, भाई पलट गया। भाई पलट गया मतलब भाई ऐसे पलट गया कि वो किसी एक पार्टी से दूसरी पार्टी में कूद के चला गया। आया राम गया राम भी कहते हैं ऐसे लोगों को। अब हुआ क्या कि उस व्यक्ति ने अपना दल बदल लिया, पार्टी बदल ली। अब जीते किसी दूसरी पार्टी के टिकट पर थे और चले किसी और पार्टी में चले गए भाई साहब। अब इससे क्या होता था, इससे ये लोकतंत्र के लिए अच्छी बात नहीं है। जब जनता ने आपको किसी एक पार्टी से जुड़ा हुआ देखकर उसके साथ ही वोट दिया है, तो इससे क्या होता है कि दूसरी पार्टी में जाने से बहुमत या मेजोरिटी इधर उधर हो जाती है।
किसी पार्टी में 10 लोग कम पड़ रहे हैं सरकार बनाने के लिए, तो दूसरी पार्टी के 10 लोगों को इधर ज्वाइन करवा लिया और ये बन गई सरकार। तो ये लोकतंत्र के लिए अच्छी बात नहीं है। ऐसे दल बदलुओं के लिए एक कानून बनाया गया कि आप जिस पार्टी की टिकट से चुनाव जीतोगे, चाहे वो विधानसभा का हो चाहे वो लोकसभा का हो, कोई भी पार्टी की टिकट से आप जाओगे तो आप दूसरी पार्टी में नहीं जा सकते। अगर आप दूसरी पार्टी में जाओगे तो फिर आपका जो भी संसद या विधानसभा की सदस्यता है वो भी जाएगी, फिर आप ना तो सांसद रहोगे ना आप विधायक रहोगे। तो उसके लिए ये 10वीं अनुसूची में डिटेल में सारे प्रावधान जोड़े गए। ये था हमारे संविधान का 52वां संविधान संशोधन अधिनियम 1985। इसे आप लोग दल परिवर्तन रोधी कानून, एंटी डिफेक्शन लॉ के नाम से भी जानते हैं। अब 11वीं अनुसूची, 11वीं अनुसूची देखो, आप इसको समझो, इसको बड़ा विचित्र, ये कानून बड़ा महत्वपूर्ण है। मान लो कि आप, आपकी किसी दूसरे वाले एक ग्रुप है, उससे लड़ाई है, ठीक है, और आपको पता है कि एक निश्चित दिन आपके बीच में फाइट होनी है, तो आपने अपने 8-10 पट्टे तैयार कर लिए, उसने भी अपने पट्टे तैयार कर लिए, आपने उनको खूब खिलाया पिलाया कि लड़ाई होगी तो अच्छे से खा पी के मजबूत शरीर बना के जाओ, और उस दिन गए तो पता चला कि आप अकेले खड़े रह गए, आपके सारे लोग तो उधर चले गए। तो सोचिए कि ऐसे में आप बिना लड़े हार गए। तो ये जो चीज है ना, ये बहुत होती थी भारत में पहले कि खिलाए पिलाए कोई और पार्टी, बड़ा करे कोई और पार्टी, और बाद में किसी और पार्टी के पास चले जाओ। फिर आप देखोगे 11वीं और 12वीं अनुसूची, सब जानते हैं कि 11वीं अनुसूची 73वें संविधान संशोधन से जुड़ी है, जिसमें पंचायत की शक्तियां, प्राधिकार और जिम्मेदारियां, इसमें 29 विषय हैं, और इस अनुसूची को 73वें संविधान संशोधन 1992 द्वारा जोड़ा गया। अच्छा, कल कुछ लोग कह रहे थे, कल नहीं मतलब मैंने कमेंट्स में देखा है कि कुछ स्टूडेंट्स चाहते हैं कि साथ साथ प्रैक्टिस भी करते जाएं जो भी हम पढ़ रहे हैं। अगर आप ऐसा चाहते हैं तो मुझे फीडबैक में बता देना हो, अगर आपकी इच्छा, तो हम लोग जो हमने पढ़ा है ना संविधान की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि और संविधान का निर्माण, उससे जुड़े हुए प्रैक्टिस क्वेश्चन कल करेंगे। जो भी हमने पढ़ा है, क्या हमें समझ में आया, क्या हमारे क्वेश्चंस बन रहे हैं, तो मैं कल आपको यहाँ पर वो प्रैक्टिस क्वेश्चंस लेके आऊंगा जो भी संविधान की पृष्ठभूमि से जुड़े हुए होते हैं या बन सकते हैं, तो हम वो यही कल कर लिया करेंगे। अब हम लोग क्या करेंगे ना, टॉपिक भी पढ़ते जाएंगे और टॉपिक वाइज बीच बीच में एमसीक्यूज भी करते जाएंगे, ताकि आपके उस टॉपिक से जुड़े हुए क्वेश्चन भी रेडी हो जाए और आपको एक इवेल्युएशन हो जाए कि हमें आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ठीक है, तो अगर आपको ऐसा करना है ना, तो फिर कल कल 12 बजे वाली जो क्लास होगी उसमें मैं संविधान की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि से जुड़े हुए क्वेश्चंस आपको यहाँ पर करवा दूंगा, तो आपको फिर प्रैक्टिस भी साथ साथ होती जाएगी। ठीक है, तो टॉपिक कंप्लीट होगा और टॉपिक के साथ साथ प्रैक्टिस भी हो जाएगी, ये और अच्छा हो गया। अब तिहत्तरवें के बाद चौहत्तरवें संविधान संशोधन में बारहवीं अनुसूची आई। तिहत्तरवें संविधान संशोधन में उनतीस विषय जोड़े थे ग्यारहवीं में, यहाँ पर अठारह विषय जोड़ दिए गए। बारहवीं अनुसूची में जो नगरपालिका या स्थानीय नगरीय स्वशासन से जुड़े हुए, तो ये हमारी बारह अनुसूचियां भी हो गई। अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो लास्ट में है कि हमारा संविधान, जो कि मैंने आपको पिछली बार भी बोला था कि विभिन्न स्रोतों से लिया हुआ है, तो कहां से क्या लिया है इस संविधान में। तो फिर आप एक काम करिएगा, अगर आप ऐसा चाहते हैं तो मुझे थोड़ा सा कोऑपरेट करना कि आप पूरा जो मेरा पहला सेशन था, दूसरा सेशन था ऐतिहासिक पृष्ठभूमि वाला, उसको पढ़ के आइएगा। आप अगर उसको अच्छे से रिवीजन कर लोगे ना तो आपको यहाँ पर क्वेश्चंस के आंसर करने में मजा भी आएगा और मुझे आपको बताने में भी अच्छा लगेगा। अब कहां से क्या लिया है, देखो हमारे संविधान के विभिन्न स्रोत कौन कौन से। सबसे बड़ा स्रोत तो 1935 का भारत शासन अधिनियम से हमने बहुत कुछ लिया है। तो 1935 के भारत शासन अधिनियम से क्या क्या लिया हुआ है? संघीय तंत्र, राज्यपाल का कार्यालय, न्यायपालिका, लोक सेवा आयोग, आपातकालीन प्रावधान और प्रशासनिक विवरण। ये जितनी भी चीजें आपको संविधान में दिखती है ये भारत शासन अधिनियम 1900 कहां से ली हुई है? 1935 से। ये मैंने आपको पहले भी बोला था, सबसे ज्यादा प्रभाव इस संविधान पर 1935 के अधिनियम का ही पड़ा है। फिर ब्रिटेन के संविधान से क्या लिया है, क्योंकि ब्रिटेन हमारे ऊपर शासन कर रहा था तो ब्रिटेन से बहुत कुछ लिया हुआ है। सबसे पहले तो संसदीय प्रणाली, जो आप देखते हो ना भारत में संसदीय प्रणाली, एक उत्तरदायी सरकार है, दोहरी कार्यपालिका है, सारा ब्रिटेन का मामला है। विधि का शासन, रूल ऑफ लॉ, अनुच्छेद चौदह में आप देखोगे विधि के समक्ष समता वगैरह, ये सब ब्रिटेन का आइडिया है। विधायी प्रक्रिया, संसद में जो कानून पास होते हैं ना, या विधानसभाओं में जो कानून पास होते हैं, वो विधायी प्रक्रिया हमने ब्रिटेन से लिए।
संयुक्त राज्य अमेरिका से क्या लिया है? फंडामेंटल राइट, देखो उसमें और भी है ना अभी तो, एकल नागरिकता, चूंकि संघीय प्रणाली है तो दोहरी नागरिकता होनी चाहिए, लेकिन एकल नागरिकता का आइडिया ब्रिटेन से लिया। एकल नागरिकता ब्रिटेन की है। मंत्रिमंडल प्रणाली, और ये तो मैं आपको पहले भी बोल चुका हूं कि भारत में सबसे पहले पोर्टफोलियो सिस्टम 1861 के एक्ट से आया था, ये कैनिंग लाया था। तो मंत्रिमंडल प्रणाली ब्रिटेन की देन, परमाधिकार लेख, संसदीय विशेष अधिकार और द्विसदन, ये चूंकि 1919 के अधिनियम से ही भारत में आ चुका था द्विसदन, तो ये सब कुछ हमने कहां से लिया है? ये सब कुछ ब्रिटेन से लिया है। ठीक है, तो ब्रिटेन का मामला क्लियर। अब आ जाओ अमेरिका से क्या लिया है, यूनाइटेड स्टेट से क्या लिया? फंडामेंटल राइट, मौलिक अधिकार अमेरिका के, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, भारत की न्यायपालिका जो स्वतंत्र है जो आप देखते हैं, ये अमेरिका से लिया हुआ आइडिया। फिर जुडिशियल रिव्यू, न्यायिक पुनर्विलोकन, अनुच्छेद 13 में, वैसे तो भारत में कहीं भी न्यायिक समीक्षा शब्द नहीं है, लेकिन जो जुडिशियल रिव्यू का पावर है ये हमने अमेरिका से लिया। फिर उपराष्ट्रपति का पद, कि भारत में एक उपराष्ट्रपति होता है जो राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, ये अमेरिका की तरह है। अमेरिका का उपराष्ट्रपति सीनेट का पदेन सभापति होता है, जो भी उनका उच्च सदन है वहां। फिर उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पद से हटाया जाना, ये जो आप एक प्रक्रिया देखते हो ना कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जज को हटाना हो तो संसद के दोनों सदनों से विशेष बहुमत से प्रस्ताव पारित करना पड़ता है, ये भी अमेरिका का है। और राष्ट्रपति का महाभियोग 61, महाभियोग के द्वारा ही हटाया जाता है अमेरिका के राष्ट्रपति को, और महाभियोग के द्वारा ही हटाया जाता है भारत के राष्ट्रपति को। लेकिन लेकिन अंतर भी है, भारत और अमेरिका के राष्ट्रपति में जो महाभियोग लगाया जाता है उसमें बहुत अंतर है, मैं बताया पहले भी आपको। अमेरिका में सिर्फ निचले सदन में शुरू होगा, भारत में कहीं भी शुरू कर सकते हो। अमेरिका में महाभियोग लगाना हो, जैसे इस साल अमेरिका और भारत की समता के अधिकार में आपसे तुलना पूछी ना, क्या अंतर है, वैसे हो सकता है अमेरिका और भारत के राष्ट्रपति का महाभियोग का अंतर आपसे पूछ दे किसी दिन मेंस में, तो वहां निचले सदन में शुरू होता है, यहाँ किसी भी सदन में। यहाँ एक आधार है संविधान का उल्लंघन, अतिक्रमण, वहां तो बहुत सारे आधार हैं। भ्रष्टाचार के आधार पर भी ला सकते हो अमेरिका के राष्ट्रपति पर महाभियोग, कदाचार के आधार पर भी ला सकते हो महाभियोग, तो अंतर है, अंतर बहुत सारे हैं जो आपको मैंने पहले भी बताए हैं। तो ये सब लिया है अमेरिका से। आ जाओ आयरलैंड, रट्टा हुआ है बच्चे बच्चे को हमारे संविधान का भाग चार, भाग चार नीति निदेशक तत्व आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं। राष्ट्रपति की निर्वाचन की पद्धति, जो भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है ना जिस तरीके से, वो राज्यसभा के लिए सदस्यों का नामांकन। अब यहां एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन, जरा ध्यान से समझो। यहां से आपके दो क्वेश्चन बनेंगे। एक क्वेश्चन तो ये बनेगा कि राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन कहां से लिया, तो राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन दक्षिण अफ्रीका, साउथ अफ्रीका से लिया है। और राष्ट्र राज्यसभा में जो मनोनीत होते हैं ना बारह सदस्य, जो बारह मनोनीत सदस्य हैं वो आयरलैंड से लिया। जरा ध्यान दे दो इधर एक बार आप मेरी बात पर तो अच्छा रहेगा। ये आपके जितने भी कमेंट बॉक्स में विश्व के कल्याण के प्रश्नों पर आप चर्चा करते रहते हो ना, जितने भी आप ये बहुत ही जीवन मरण के प्रश्न पर बातें करते हो, दो मिनट के लिए उसको साइड में रखो और यहाँ पर मेरी बात समझो कि एक जैसे लगते हैं दोनों क्वेश्चन, लेकिन आंसर अलग अलग है। राज्यसभा में सदस्य जो हमारे चुने जाते हैं ना, दो सौ आपने देखा होगा दो सौ तैंतीस सदस्य चुने जाते हैं। ये मामला दक्षिण अफ्रीका से लिया हुआ है और बारह सदस्य राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। ये मामला आयरलैंड का है। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? क्या है ना कि कई लोगों के लिए तो वही जन्नत है जो इस समय चल रहा है कमेंट बॉक्स में, उनके तो वही मजे चल रहे हैं, पर जो असली काम है ना उसको तो कम से कम मत छोड़ो, वो जो है वो भी देखते रहो। तो ये क्या है ना कि ये आपको आपको एक एक आध क्वेश्चन गलत करवा देगा, आपका बड़े आराम से मजाक मजाक में ही करवा देगा। तो ये जो राज्यसभा के सदस्यों का नामांकन है ना, मैं इसलिए जोर दे रहा हूं क्योंकि आप बुलेट की स्पीड से निकल जाते हो यहां से जब पढ़ते हो, फिर बाद में ध्यान आता कि अच्छा यहां तो कभी ध्यान ही नहीं दिया हमने। तो ये कहां से आयरलैंड। अब कनाडा से क्या लिया, कनाडा के भी आभारी हैं हम इस मामले में, क्योंकि एक सशक्त केंद्र हमको उसी ने दिया है। एक सशक्त केंद्र के साथ संघीय व्यवस्था हमने कनाडा से ली हुई है। कनाडा का ये मॉडल हमारा अमेरिका का मॉडल नहीं है, आपको पता है।
क्या है ना कि अमेरिका में केंद्र राज्य को बराबर शक्तियां हैं, वो हमें नहीं चाहिए था, हमें एक मजबूत केंद्र चाहिए था, वो कनाडा में था। तो जैसे आप देखते हो ना कि भारत में केंद्र को कितनी सारी शक्तियां ज्यादा है, विधायी, प्रशासनिक, वित्तीय सब, तो वो कनाडा का मॉडल है। तो वहां से हमने ये व्यवस्था ली हुई है। अवशिष्ट शक्तियां आपको पता है कि वो संसद में है। जो अवशिष्ट शक्तियां हैं कि किसी भी सूची में अगर कोई विषय नहीं है तो कानून संसद बनाएगा, वो कनाडा से लिया। केंद्र द्वारा राज्य के राज्यपालों की नियुक्ति। अब जो राज्यों में गवर्नर का अपॉइंटमेंट होता है तो राज्यपालों की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं, ये आइडिया भी कनाडा से लिया है। ठीक है। उच्चतम न्यायालय का परामर्शी न्याय निर्णय, जैसे एक सौ तिरालीस देखते हो ना आप, एक सौ तिरालीस में राष्ट्रपति परामर्श लेते हैं सुप्रीम कोर्ट से, वो जो मामला है वो भी कनाडा से लिया हुआ है। ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया है? समवर्ती सूची, सातवीं सूची की तीसरी सूची, सातवीं अनुसूची की तीसरी सूची जो है, जिसमें मैंने आपको बताया था कि अभी वर्तमान में बावन विषय हैं, ये ऑस्ट्रेलिया का है। व्यापार, वाणिज्य और समागम की स्वतंत्रता जो मैं आपको भाग तेरह में पढ़ाया था, चौदह में अभी, वो भी यहां से लिया गया है भाग तेरह में। तो भाग तेरह का व्यापार, वाणिज्य, समागम की स्वतंत्रता यहीं से लिया हुआ है। फिर अनुच्छेद एक सौ आठ में आप पढ़ते होंगे दोनों सदनों का ज्वाइंट सेशन। भाई राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि अगर किसी साधारण विधेयक पर गतिरोध हो जाए तो ऐसे मामले में राष्ट्रपति दोनों सदनों की केंद्र में संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुला सकते हैं। ये ऑस्ट्रेलिया से लिया है। फिर जर्मनी के वीमर कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है आपातकालीन प्रावधान और मूल अधिकारों का निलंबन, कि बीस और इक्कीस को छोड़कर जो आपके मूल अधिकार निलंबित हो जाते हैं इमरजेंसी में तीन सौ बावन के समय, वो जर्मनी से। सोवियत संघ जो आजकल रहा नहीं, पहले था किसी जमाने में, सोवियत संघ से माना जाता है कि मूल कर्तव्य जो है फंडामेंटल ड्यूटीज यहां से ली हुई है भाग चार का। और हमारे प्रस्तावना में जो न्याय है, कल मैं आपको पढ़ाऊंगा प्रस्तावना, तीन तरह का न्याय, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय जो आप पढ़ते हो, ये न्याय हमने कहां से लिया? ये रूस की क्रांति से माना जाता है प्रेरित, क्योंकि रूस में लेनिन के नेतृत्व में उन्नीस सौ सत्रह में जो क्रांति हुई थी उसका मेन जो एक उद्देश्य था, मकसद था, जो एक नारा था, वो यही था, सब स्वतंत्र जो है न्याय, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय की प्राप्ति, असमानता की समाप्ति। और फिर यहीं से समाजवाद आया। फ्रांस का संविधान गणतंत्रात्मक और प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समता और बंधुत्व का जो आदर्श है वो फ्रांस का है। दक्षिण अफ्रीका के संविधान से संविधान में संशोधन की प्रक्रिया, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में जो संविधान संशोधन की प्रक्रिया है साउथ अफ्रीका से लिया हुआ है। और राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन, मैंने अभी आपसे एक बात बोली थी कि आपको यह देखना पड़ेगा कि पूछ क्या रहा है। राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन पूछ रहा है कि राज्यसभा में सदस्यों का मनोनयन पूछ रहा है। एक शब्द में दुनिया बदल जाएगी। निर्वाचन और मनोनयन में दो देश आ जाएंगे। आपको लग रहा होगा कि सर बार बार एक ही बात को जोर देकर क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि मैं इसलिए बोल रहा हूं, मैं जानता हूं इतने सालों के अपने अनुभव से कि बच्चे यहां पर बहुत ज्यादा ध्यान नहीं देते, उन्हें निर्वाचन मनोनयन एक ही दिखाई देता है सब। तो हमारा ये दक्षिण अफ्रीका का संविधान संस्कृत से लिया हुआ, जापान से क्या लिया, माना जाता है कि विधि द्वारा स्थापित जो प्रक्रिया है, अनुच्छेद 21 आप पढ़ते हो, किसी भी व्यक्ति को उसके प्राण और दैहिक स्वतंत्रता से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अतिरिक्त वंचित नहीं किया जाएगा। ये विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जापान की है। तो ये हमारे संविधान के स्रोत हो गए, और संविधान के विभिन्न स्रोतों को पढ़कर आपको समझ में आ गया होगा कि यहां से पूछे जाने वाले क्वेश्चंस की भरमार है। यहां से कई तरह के अलग-अलग क्वेश्चंस हमारे सामने बन सकते हैं। तो अब हम क्या पढ़ने वाले हैं, अध्याय तीन हमारा हो गया पूरा कंप्लीट। अध्याय तीन के बाद अध्याय चार, preamble of the constitution. Preamble या संविधान की प्रस्तावना वाला ये पार्ट है, ये बड़ा अच्छा पार्ट है। इसमें है क्या, कई लोगों को लगता है सर प्रस्तावना में क्या पढ़े, प्रस्तावना तो ऐसे समझ में आ जाए, ऐसे नहीं आएगी। संविधान की प्रस्तावना को समझना बहुत बड़ी बात है अपने आप, क्योंकि इसमें हर एक शब्द का अपना एक अर्थ है, गहन अर्थ है, मीनिंग है और उसका महत्व है। आप कोई भी शब्द ले लो, लेकिन उस शब्द को जैसे जैसे हम बात करते हैं पंथ निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष शब्द संविधान की प्रस्तावना में नहीं था। बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 से जोड़ दिया गया। तो आपको लग रहा होगा कि ये कोई छोटी सी बात है, पर ये छोटी बात नहीं है। ये शब्द संविधान की प्रस्तावना में नहीं था, इसका एक कारण था। लेकिन क्या हम पंथ निरपेक्ष नहीं थे? ऐसा भी नहीं था, तो फिर बाद में जोड़ा गया। तो ये सारी चीजें मैं आपको बताऊं कि प्रस्तावना को समझने के बाद ही समझ में आती है। पहली बात तो ये कि कई लोगों को लगता है कि प्रस्तावना का कोई महत्व नहीं है हमारे लिए, क्योंकि इसको न्यायपालिका से लागू नहीं करवा सकते। ऐसा नहीं है, लेकिन प्रस्तावना संविधान का एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है अपने आप में। ये हमारे पूरे संविधान का दर्शन है। मतलब आप ये मानिए कि इसी संविधान की प्रस्तावना को अगर आप आधार माने तो पूरे संविधान के प्रावधानों को आसानी से समझा जा सकता है। ये इतनी बड़ी चीज है।
मेरी बात समझ रहे हैं आप लोग? जितना आप इसे हल्के में लेते हैं ना उतने हल्के में लीजिए नहीं कभी भी इसे। तो प्रस्तावना होता क्या है? प्रस्तावना एक प्रकार से आप देखो कि प्रारूप है, एक प्रकार से फॉर्मेट है, एक प्रकार से इंट्रोडक्शन है, परिचय है। जब भी आप कोई निबंध या ऐसी चीजें लिखते हैं तो आप पहले बनाते हैं ना कि हम लोग निबंध में क्या-क्या लिखने वाले हैं, फॉर्मेट टाइप का। तो प्रस्तावना वैसा ही है कि हम क्या-क्या इस संविधान में आगे करने वाले हैं, इस संविधान को बनाने का मकसद क्या है, इस संविधान से हमारी अपेक्षा क्या है। दो चीजें, एक तो संविधान क्यों बना रहे हो भाई, और दूसरा कि संविधान से चाहते क्या हो, तो वो सब आपको यहां मिलेगा। तो प्रस्तावना क्या है? प्रस्तावना जो है, अब कई सारे लोग कहते हैं कि प्रस्तावना को संशोधन कर दें कोई बड़ी बात नहीं है, कर दें तो कोई दिक्कत वाली बात ऐसा नहीं है। प्रस्तावना में संशोधन करना नहीं चाहिए। वैसे क्यों नहीं करना चाहिए? जैसे मैं आपको अगर एक एग्जांपल दूं कि मान लीजिए कि आपकी कोई इमेज है और उस इमेज का आप एक प्रिंट आउट निकाल लें और उस प्रिंट आउट के ऊपर आप कुछ भी अपने मन से कलाकारी करें, उसकी मूछें बना लो, उसकी आंखें फोड़ दो, उस इमेज को जो करना है कर दो, लेकिन आपकी मेन इमेज जो है वो वैसी ही रहेगी। आप अगली बार फिर नया प्रिंट आउट निकाल लो तो फिर वो अच्छा सा आ जाएगा, उसमें मूछें नहीं होंगी फिर। लेकिन अगर आप उस इमेज में ही छेड़छाड़ कर दें, उसमें इमेज में ही आप मूछें बना दें और फिर उसको सेव कर दें, दाढ़ी बना दें, तो फिर हर एक प्रिंट आउट वैसा ही आएगा, फिर आप कुछ नहीं कर सकते। ये प्रस्तावना इतनी महत्वपूर्ण है, ये ओरिजिनल एक प्रकार से जो पूरा संविधान है ना, उसका जो रियल ओरिजिनल जो दर्शन है वो यही है। इससे छेड़छाड़ करोगे तो संविधान प्रभावित होगा। समझ गए मेरी बात? तो चलिए शुरू करें। सबसे पहले अमेरिका के संविधान में प्रस्तावना को सम्मिलित किया गया था। ये आपको पता है कि अमेरिका का जो संविधान बना तो उसमें इसको शामिल किया गया, we the people of United States of America, ऐसे प्रस्तावना को वहां शामिल किया गया सबसे पहले। और हमें जो आइडिया आया कि प्रस्तावना एक संविधान में होनी चाहिए, एक इंट्रोडक्शन तो होना चाहिए हमारे संविधान का, वो आइडिया हमने अमेरिका से लिया। लेकिन इस इंट्रोडक्शन की भाषा हमने अमेरिका से नहीं ली। प्रस्तावना की जो भाषा है वो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। अब ये फिर बोल रहा हूं कि एक और कंफ्यूजन वाला मामला, प्रस्तावना का विचार कहां से आया हमें कि हाँ ये होनी चाहिए। मतलब ये वैसा मामला है कि पड़ोसी के घर में मटर पनीर की सब्जी बन रही थी तो हमें भी लगा कि आज हमें भी मटर पनीर खाना चाहिए, लेकिन रेसिपी पड़ोसी की नहीं है, रेसिपी हमने अपनी दादी माँ की यूज की या नानी माँ की यूज की या मम्मी की या किसी और की। तो भाषा ऑस्ट्रेलिया की है और आइडिया अमेरिका का था।
इसके बाद कई देशों ने प्रस्तावना को अपनाया, इसमें से हमारा भी एक देश है। ये दरअसल संविधान का एक इंट्रोडक्शन, परिचय या भूमिका होता है। क्या होता है प्रस्तावना? संविधान का एक परिचय या संविधान की एक भूमिका। Is that clear? ठीक है, अब क्या करें, आपको समझाने के लिए मुझे ना जाने कैसे कैसे एग्जाम्पल्स लेने पड़ते हैं। ये संविधान का सार है, ठीक है, एक प्रकार की आप समरी बोल सकते हो। मैंने कहा ना कि इतना बड़ा संविधान अगर किसी के पास पढ़ने का समय नहीं हो, मान लो कि किसी व्यक्ति को पूरा संविधान नहीं पढ़ना, उसका समय नहीं, तो वो संविधान समझना चाहे तो प्रस्तावना मात्र पढ़ के समझ सकता है। एक बार फिर बोल रहा हूं, याद दिला रहा हूं, कल संविधान की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि वाला चैप्टर पढ़ के आना, जो मेरा सेशन हुआ था पहला दूसरा, उसको देख लेना, एक बार रिवीजन कर लेना, क्योंकि कल यहाँ पर ऐतिहासिक पृष्ठभूमि से जुड़े हुए क्वेश्चंस होंगे आपके सामने, और तब पता चलेगा कि कितना समझ में आया और कितना नहीं आया, कितने लोगों ने यहाँ पर मेरी बात सुनी थी, कान में डाली थी, और कितने लोगों ने पूरा चैट बॉक्स में टाइम पास किया था। परिचय या भूमिका है, ये संविधान का सार है। पालकीवाला साहब, एन ए पालकीवाला जी ने एक संविधान विशेषज्ञ के तौर पर जाना जाता है, उन्हें इस, उन्होंने संविधान की प्रस्तावना को संविधान का परिचय पत्र, इंट्रोडक्शन कहा है। ठीक है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना आप सभी जानते हैं कि उद्देश्य प्रस्ताव पर आधारित है। इसके बारे में मैंने आपको पहले ही बोला था कि 13 दिसंबर 1946 को पंडित नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया था और 22 जनवरी 1947 को उसे संविधान सभा ने स्वीकार कर लिया था। उसी उद्देश्य प्रस्ताव के आधार पर भारत के संविधान की प्रस्तावना का निर्माण हुआ है। ओके, फिर आप देखो कि इस संविधान की प्रस्तावना में एक बार संशोधन हुआ है बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा, जिसमें इसमें तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। अब इसकी विषय वस्तु मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है, आपने पढ़ रखा होगा। फिर मैं आपको एक बार जो हर अपने हर सेशन में मैं कहता हूं बच्चों से कि अगर सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हो तो आपको संविधान की प्रस्तावना एकदम याद होनी चाहिए, वर्ड टू वर्ड। सच में मैं आपको बोल रहा हूं कि ये बहुत जरूरी है, क्योंकि मेंस में आप, क्योंकि कई सारे स्टेट पीसीएस में आया हुआ है क्वेश्चन, प्रस्तावना बस लिख दो, कुछ मत करो, ऐसी की ऐसी लिख दो, तो आपको स्टेट पीसीएस में क्वेश्चन मिल जाएंगे। हो सकता है किसी दिन यूपीएससी भी आपको कहे कि प्रस्तावना लिख दो संविधान की, और नहीं तो इंटरव्यू में तो पक्का आपसे हो सकता है कि पूछ दे के बताओ संविधान की प्रस्तावना। अब इतना संविधान पढ़ के आए हैं, मेंस निकाल के आए हैं और प्रस्तावना नहीं बताओगे तो थोड़ी बेइज्जती हो जाएगी आप, समझ रहे हो मेरी बात? ये फिर आपके कॉन्फिडेंस के लिए अच्छा नहीं और आपकी जो उनके सामने इमेज है वो अच्छी नहीं बनेगी। कम से कम प्रस्तावना जैसी चीज आप वहां पर सुना दें, इस बात का ध्यान रखें। तो प्रस्तावना जो होती है वो क्या है वो तो हमने देखा। अब इसका स्वरूप पता है आपको, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए इसके समस्त नागरिकों को सामाजिक राजनीतिक, ठीक है, सामाजिक आर्थिक राजनीतिक न्याय, विचार अभिव्यक्ति विश्वास धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए, कराने के लिए और व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता और अखंडता को सुनिश्चित करने वाली बंधुता को बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्पित होकर अपनी इस संविधान सभा में आज दिनांक 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास और मिति मार्गशीर्ष शुक्ल सप्तमी संवत 2006 विक्रमी को इस संविधान को क्या करते हैं, अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित। अंगीकृत को बोलते हैं अडॉप्ट करना, adopt, enact and give ourselves to this constitution, और अपने आप को इस संविधान को क्या करते हैं, समर्पित करते हैं। ये हमारे संविधान की प्रस्तावना का मूल पाठ है। अब इस प्रस्तावना में है क्या, क्या क्या तत्व है प्रस्तावना में, संविधान की प्रस्तावना में? तो आप देखोगे कि संविधान की प्रस्तावना में चार मूल तत्व है आपको मिलेंगे। बस ये चार चीजें आप समझ गए, पूरा प्रस्तावना आप समझ गए। और वो चार मूल तत्व क्या है? सबसे पहले तो इस संविधान के अधिकार का स्रोत, इस संविधान के अधिकार का स्रोत कौन है, कौन है? तो ये आपको पहले ही लाइन में मिल जाएगा, we the people of India, हम भारत के लोग। प्रस्तावना कहती है कि संविधान भारत के लोगों से शक्ति अधिग्रहित करता है। भाई हम ही तो हैं जो इसको, संविधान को मानते हैं और इसके हिसाब से चलते हैं। जरा अब एक बात सोचिए, ये वो भगवान और पत्थर वाला मामला है कि अगर कोई माने कि इसमें भगवान है तो उसके लिए उसमें भगवान है, वो पूजा करेगा, श्रद्धा और भक्ति दिखाएगा, विश्वास दिखाएगा, नतमस्तक होगा। और कोई माने कि वो पत्थर है तो वो नहीं होगा। तो अपने आप में कोई भी कानून कागजों का, पेपर का एक पुलिंदा मात्र होता है, शब्दों का एक पुलिंदा मात्र होता है, कुछ भी नहीं है उसमें। अगर आप माने तो ही तो होगा ना। अगर आप देखो, जनता ही तो, क्योंकि जनता मानती है कि हमारा संविधान, हम इसके हिसाब से चलेंगे। अगर जनता मानना ही बंद कर दे तो सोचो फिर संविधान क्या कर लेगा।
ठीक है, तो इस संविधान को बनाया है, इसको लागू किया है, तो हमने ही बनाया है और हमने ही लागू किया है, क्योंकि हम इसे संविधान के तौर पर मानते हैं। हम ये मानते हैं कि इसमें जो लिखा गया है उसका पालन होना चाहिए। इसमें लिखा है कि सम, समता होनी चाहिए तो होनी चाहिए। हम हम अब चाहे माने ना माने, लेकिन हमें मानना है, क्योंकि ये जो लिखे, जो जो कहेगा वो हम मानेंगे। तो अपने आप में इसके अधिकार का स्रोत जो है वो क्या है? इसके अधिकार का स्रोत भारत की जनता, we the people of India है। फिर प्रकृति है, अगले जो तत्व है संविधान का वो आपको बताएगा कि ये देश कैसा है, नेचर कैसा है इस देश का। क्या ये देश तानाशाह है, तानाशाही देश है? क्या ये देश एक निरंकुश शासन वाला, राजतंत्र वाला, लोकतंत्र वाला कैसा देश है? तो ये आपको पता चलेगा। यहाँ ये घोषणा करता है कि भारत एक संप्रभु देश है, सोवरेन। मैं एक एक का मीनिंग बताऊंगा आगे आपको, हर शब्द का, कल सब होगा डिटेल में। संप्रभु है, जब ब्रिटेन हमारे ऊपर शासन कर रहा था तो हमारी सारी नीतियां वही बनाता था, लेकिन अब ये संविधान ये घोषणा करता है कि भारत किसी की नहीं सुनेगा। एक संप्रभु, एक समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्र और गणतंत्र वाला देश। तो हमारे देश का नेचर कुछ इस प्रकार का है जो आपको यहां मिल जाएगा। तीसरा, इस संविधान के उद्देश्य है कि इस संविधान में है क्या, मतलब क्यों बनाया गया इस संविधान को। तो इस संविधान को बनाया गया है, इसके क्या उद्देश्य है? इसके तो उद्देश्य पहला न्याय। हम हमारे देश की सारी जनता को, भारत के हर नागरिक को न्याय देना चाहते हैं। हम सभी को स्वतंत्रता देना चाहते हैं, समता और बंधुत्व की स्थापना करना चाहते हैं, ये उद्देश्य है। इसको कल डिटेल में देखेंगे। और आखिरी तत्व जो है इस संविधान का वो है लागू होने की तिथि, कि ये संविधान लागू कब हुआ। तो उसमें 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास की डेट दी हुई है। पहले भी मैंने आपको बताया था कि संविधान का इसी दिन माना जाता है कि पूरा हुआ, इस पर हस्ताक्षर हुए। तो संविधान सभा की ग्यारहवीं बैठक थी जिस दिन संविधान बन के पूरा होके हस्ताक्षर वगैरह हो गया था, तो वही डेट इसमें मेंशन की गई। और इस डेट से आपको एक बात समझ में आ जाएगी कि संविधान की प्रस्तावना इस संविधान में सबसे लास्ट में जोड़ी गई। कई लोगों को लगता है कि प्रस्तावना है तो पहले जोड़ी गई होगी, संविधान बाद में लिखा गया। ये सबसे आखिरी में हुआ था क्योंकि डेट आपको बताएगी कि ये सबसे लास्ट में किया गया काम। ठीक है, तो ये संविधान की प्रस्तावना के तत्व हो गए जो मैंने आपको बताया, तीन तत्व हैं मुख्य, चार मुख्य तत्व हैं। अब जो मुख्य शब्द हैं इस संविधान की प्रस्तावना में, जो शब्द आए हैं ना, एक एक शब्द, संप्रभु, लोकतंत्र, गणतंत्र, पंथ निरपेक्ष, समाजवादी, इनके बहुत गहरे अर्थ हैं। न्याय, स्वतंत्रता, समता, बंधुत्व, इस सब के ऊपर कल अगले सेशन में चर्चा करेंगे। कल 12 बजे इसकी पीडीएफ आपको वहीं मिल जाएगी जहां हर सेशन की पीडीएफ आपको मिल रही है टेलीग्राम चैनल पर। तो कल 12 बजे आप लोगों को एक टेस्ट होगा, जो अभी हमने पढ़ा था ना, संविधान की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि वाला और संविधान का निर्माण वाला, उससे जुड़ा हुआ टेस्ट कल मैं आप लोगों का ठीक 12 बजे यहीं पर हम लोग करेंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि आप उसे हल्के में नहीं लें, आप पढ़ के आएंगे, उनको क्वेश्चंस को अच्छे से सॉल्व तभी कर पाएंगे जब आप लोग रिवीजन करके आएंगे। आपको भी अच्छा लगेगा, मुझे भी अच्छा लगेगा, और मैं आपको एक्सप्लेन भी कर दूंगा साथ साथ, जहां भी कुछ आपको प्रॉब्लम या गड़बड़ होगी I will explain it to you. तो ये सेशन यहीं तक रखते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद सेशन को देखने के लिए। Thank you guys, thanks for watching. आपको मेरा रेफरल कोड तो पता ही है, सी के एल आई वी ई, ये मेरा रेफरल कोड है। आप अनअकैडमी का कोई भी सब्सक्रिप्शन ले तो उस कोड को अप्लाई करिए। ये कोड आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी दिलाएगा। आप मेरा पर्सनल गाइडेंस या मेंटोरशिप लेना चाहें तो वो भी आपको मिलेगा। सी के एल आई वी से अभी आपको तिरसठ हजार रुपये में मिल जाएगा 2023 मेंस इंटरव्यू तक का सब्सक्रिप्शन। देखो आप डेढ़ साल का सब्सक्रिप्शन तिरसठ हजार में, उसमें सब कुछ है जितना हो सकता है, है ना। Pre, mains, interview, test series, notes, Hindi, English, qualifying paper, optional, C SET, everything. और वो भी ऑप्शन बहुत सारे, कई सारे एडुकेटर्स हैं, हिंदी इंग्लिश मीडियम सब में आपको पढ़ाते हैं, कई सारे बाइलिंगुअल पढ़ाते हैं। मेरा भी प्लस कोर्स चल रहा था अभी पॉलिटी का, अभी फैब में स्टार्ट होगा मॉडर्न हिस्ट्री का। आ जाइए, ज्वाइन करिए 3 फरवरी से उस कोर्स को। Bye bye, take care, thank you, जय हिंद, लेट्स क्रैक इट।